हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरह आप Pajama Pants बना सकते हैं। तो मैं ये एक वुलन कपड़े में बना रही हूँ, आप चाहें तो सिंपल कॉटन के कपड़े में भी इसे सेम मेजरमेंट से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके मेजरमेंट्स देख लेते हैं। तो इस कपड़े की लेंथ होगी, जितना भी आपको अपने पजामे की लेंथ चाहिए उसमें तीन इंच प्लस कर लीजिए। तो मुझे यहाँ थर्टी इंच लंबा पजामा चाहिए, उसमें तीन इंच प्लस किया तो हो जाता है थर्टी थ्री। तो इस कपड़े की लेंथ है थर्टी थ्री इंचेस। और इस कपड़े की विड्थ होगी, जितना भी आपका हिप्स का मेजरमेंट है उसे चार से डिवाइड करें और उसमें पाँच इंच प्लस कर दीजिए। तो यहाँ हमारे हिप्स की मेजरमेंट है थर्टी थ्री इंचेस, उसे मैंने चार से डिवाइड किया हो जाता है एट पॉइंट टू फाइव, उसमें हमने पाँच इंच प्लस किया तो हो जाता है थर्टीन पॉइंट टू फाइव इंचेस। तो इस कपड़े की विड्थ है थर्टीन पॉइंट टू फाइव। तो ये दो कपड़े के पीसेस हैं और उसे हमने बीच से फोल्ड करके इस तरह रखा है और ये देखिए ये चार लेयर में है। अब हम मेजरमेंट शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर की तरफ से दो इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ एक स्ट्रेट लाइन खींच देंगे। ये हमने लाइन खींच दी है। अब इस लाइन से हम अपने पजामे की लेंथ नापेंगे। तो हमारे पजामे की लेंथ है थर्टी इंचेस, तो यहाँ मैं थर्टी इंचेस पे निशान लगा दूंगी और एक स्ट्रेट लाइन खींच दूंगी। तो इस तरह नीचे की तरफ हमें एक इंच का मार्जिन मिल जाएगा जो कि बॉटम फोल्ड के लिए काम आएगा। इस तरह नीचे फोल्ड हो जाएगा और ये जो ऊपर का दो इंच का कपड़ा है ये इलास्टिक डालने के काम आएगा। यहाँ से हम अपना मेजरमेंट देंगे। तो हम क्रॉच एरिया का निशान लगाएंगे सबसे पहले। तो क्रॉच एरिया के लिए जितना भी आपका हिप्स का मेजरमेंट है उसे चार से डिवाइड करें और उसमें दो इंच प्लस कर दें। जैसे कि हमारे हिप्स की मेजरमेंट है थर्टी थ्री इंचेस, उसे हमने चार से डिवाइड किया तो हो जाता है एट पॉइंट टू फाइव इंचेस और इसमें हमने दो इंच प्लस कर दिया तो हो जाता है टेन पॉइंट टू फाइव इंचेस। तो इस लाइन से नीचे की तरफ हम टेन पॉइंट टू फाइव इंचेस नापेंगे और ये देखिए इस तरह निशान लगा देंगे। अब इस जगह पे मैं दो इंच की लाइन खींच दूंगी। इसी तरह ऊपर की तरफ भी दो इंच की लाइन खींचेंगे और इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन देके मिला देंगे। अब इस पॉइंट को हम नीचे की तरफ मिला देंगे बॉटम पार्ट से। तो जितना भी आपको खुला पार्ट चाहिए नीचे का उसे आप वहाँ पे नाप लें और ऊपर के पॉइंट से इसे इस तरह लाइन देके मिला लें। तो ये आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है कितना ढीला या टाइट आपको Pajama Pant चाहिए। अब ये देखिए इस जगह पे हम गोलाई देंगे। तो पहले इस कॉर्नर से आधा इंच की लाइन खींचेंगे और इस लाइन को टच करते हुए गोलाई दे देंगे। तो ये देखिए ये गोलाई भी हमने दे दी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
ये देखिए, कटिंग हमने कर ली है। अब हम सिलाई करेंगे तो उसके लिए पहले ये ऊपर के दो पीसेस हम उठा के इस तरह फैला के रखेंगे। ये देखिए, और जो सीधा साइड है हमारे पजामे का वो अंदर की तरफ हमने रखा है और यहाँ उल्टी साइड में हम सिलाई देंगे इस क्रॉच एरिया के बिल्कुल साइड साइड में। तो आधा इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हुए दोनों तरफ हमें सिलाई दे देनी है। ये देखिए, आधा इंच का कपड़ा छोड़ते हुए हमने इधर सिलाई दे दी है। ये हमारी सिलाई लग चुकी है दोनों तरफ। ये हमारी सिलाई पूरी हो गई है। ये देखिए, हमने यहाँ भी सिलाई दे दी है और यहाँ भी। अब हम ये जो बीच का हिस्सा है इसे इस तरह उठा के इस तरह रखेंगे। दोनों जो बीच के स्टिच हैं वो मिलते हुए होने चाहिए। ये देखिए इस तरह। और अब हम नीचे के जो सिलाई है क्रॉच एरिया की उसे मिलाते हुए इस तरह सेट करके रखेंगे और अब यहाँ साइड साइड में सिलाई दे देंगे और दोनों पैर को जोड़ देंगे। पर उससे पहले हम नीचे की तरफ ये जो एक इंच का निशान दिया था इसमें डबल फोल्ड दे के सिलाई देंगे। तो पहले ये सिलाई दे दे बॉटम पार्ट की, फिर हम ऊपर की पैरों की सिलाई देंगे। ये देखिए, इस एक इंच के मार्जिन में हमने दो फोल्ड लिए और अब हम यहाँ सिलाई दे देंगे। तो ये देखिए, सिलाई हमारी लग चुकी है नीचे के पार्ट पे। अब हम यहाँ सिलाई देंगे। तो ये सिलाई हम एक तरफ से शुरू करेंगे, ऊपर क्रॉच एरिया पे ले जाएंगे और फिर दूसरे पैरों से होते हुए दूसरे एंड पे ख़त्म करेंगे। तो ये देखिए, एक पैर से हमने स्टार्ट किया तो आधा इंच का मार्जिन देते हुए सिलाई को ऊपर तक ले जाएं। तो ये देखिए, हम आसन की तरफ पहुंच गए हैं। ये दोनों स्टिच हमें मिलाते हुए स्टिच देना है, तो ध्यान दें ये दोनों स्टिच मिलना ज़रूरी है। और इस जगह पे, बीच की जगह पे हम डबल सिलाई दे देंगे थोड़ी मजबूती के लिए और फिर दूसरी पैर की तरफ आ जाएंगे। ये देखिए, हम दूसरे पैर की तरफ आ गए हैं और सेम उसी तरह से आधा इंच का मार्जिन देते हुए नीचे तक सिलाई दे देंगे। ये देखिए, ये हमारी सिलाई यहाँ पूरी हो चुकी है और ये देखिए, ये कुछ इस तरह लग रहा है। अब हम ऊपर का पार्ट पूरा करेंगे। तो ये जो हमने दो इंच की लाइन खींची थी, दूसरी तरफ भी हम ये दो इंच की लाइन खींच देंगे और इसे हम डबल फोल्ड देते हुए सिलाई दे देंगे। तो ये देखिए, यहाँ मैंने पिन कर दिया है और इस जगह पे अब मैं बिल्कुल साइड साइड में सिलाई दे दूंगी। तो ये हमारी सिलाई लग चुकी है। एक इंच का मैंने यहाँ गैप दे दिया था जिससे कि हम अपना इलास्टिक अंदर डाल सकें। तो जितना भी आपकी कमर का मेजरमेंट है उसमें से दो इंच माइनस कर दीजिए। तो यहाँ मेरे कमर की मेजरमेंट है थर्टी इंचेस, उसमें से टू इंचेस माइनस किए तो हो जाता है ट्वेंटी एट इंचेस। तो ये इलास्टिक का मेजरमेंट होगा ट्वेंटी एट इंचेस। और इसे हम सेफ्टी पिन की मदद से इस एक इंच के गैप से डालेंगे और दूसरी तरफ से निकाल लेंगे। ये देखिए, हमने इस तरह इसे निकाल लिया है और इन दोनों को यहाँ से सिलाई दे दें।
ये देखिए सिलाई हमने दे दी है। अब इलास्टिक को हम अंदर डाल देंगे और ये जो गैप है यहाँ स्टिच देके इसे भी बंद कर देंगे और कपड़े को थोड़ा अच्छे से एडजस्ट कर लें इक्वली। और अब हम इलास्टिक के ऊपर भी सिलाई दे देंगे। तो इस तरह कपड़े को खींचें इलास्टिक के साथ और फिर इसमें धीरे-धीरे सिलाई दें। इससे आपका इलास्टिक हिलेगा नहीं, नहीं तो इलास्टिक घूम जाते हैं। तो इस तरह आपका इलास्टिक एक ही जगह रहेगा। ये देखिए हमारा पजामा रेडी है। हमने इलास्टिक के ऊपर भी डबल सिलाई दे दी है और ऊपर से ये इस तरह लग रहा है और नीचे से आप देख सकते हैं ये है इसका क्रॉच एरिया और हमारा पजामा बनके तैयार है। तो इस तरह आप अपने लिए या अपने बच्चों के लिए पजामा बनाइए, जिसे बनाना बहुत आसान है। इसे आप एज अ नाइट सूट भी यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है इस वीडियो से आपने कुछ नया सीखा होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.